हेलो विल्कम बैक GCC Academy मैं राम जान सर दोस्तों बिहार युनिवर्शिटी के तमाम स्टूडेंट्स आज का यह आपडेट है आज का यह तारजा आपडेट है सेशन 2020-23 का पार्टू का रिजल्ट कब आएगा और सेशन 2021-2024 के पार्टू का जो एक्जाम होने वाली है दस अग का मिलेगा देखिए जैसा कि 10 अगस्त से आप लोग का जो है एक्जाम स्टार्ट है तो अगस्तार्ट आपको आठ नौ यानि साथ आठ नौ को आपको मिलना शुरू हो जाएगा आपने कॉलेज में ठीक है एक यह हो गया और एट सेंटर लिस्ट कब आएगा सेंटर चैनल को सब्सक्राइब करके रख लिजे जैसी अपडेट आएगा जैसी रूटीन आएगा कुछ भी अपडेट आएगा यूनिवर्शिटी की तरफ से हम आपको सबसे पहले वीडियो डालेंगे ठीक है चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे वीडियो को लाइक कर लिजे ठीक तक पार्टव रिजल्ट पर आया बरा अपडेट इस तारीक तक के जारी हो सकता है नतीज़ जैसा कि बिहार युनिवर्सिटी ने कहा था बच्चो के रिजल्ट जो है अगस्त के फर्स्ट विक में जारी हो सकता है और यह लेट होने का कारण है प्रैक्टिकल का मार्स नहीं और तक के युणिवर्शिटी को नहीं वेजा है इसलिए ले ठोड़ी लेकिन रिजल्ट जो है ना फॉस्ट विक में नहीं आसकती है यह पूरी लगा सकते हैं आप दिमाग लगा सकते हैं कि ऑगस्ट के फॉस्ट विक में रिजल्ट मिलगूर भी नहीं आसकता है आपको बियारे बीयों टीडिशेप पार्ट रिजल्ट वाज़ार बाइस का अखिल भारतिय विद्यारती परिशत एबी वीपी के तर्के गुरुबार को बियारे बिहार विश्व विद्दा ले कि परिक्षा नियंतरक को बुलाया है और उनसे बात चितकी है और उन्होंने कहा है कि पार्ट टू का जो सेशन लेट चल रहा है 20-23 वाला वो गलत बात है जो है समय पे जो है रिजल्ट को जारी कर देना चाहिए एक तो ऐसे ही सेशन लेट चल रहा है यहां देख पा रहे है पहले से ही चल रहा था विलम सत्र और बहुत जबकि अभी तक के 2023 तक जो है ना प उनिवर्शिटी से बैठक की है बाचित की है तो उन्होंने कहा है तो यूनिवर्शिटी जो है ना रिजल्ट जारी करने के लिए तयार है लगवाद 10 तारीक के संतिंग में रिजल्ट आ सकता है पार टू का ठीक है अब लोग घबराए ने रिजल्ट बहुत आएगा अच् चैनल को सब्सक्राइब कर देजाएगा वीडियो को लाइक कर देजाएगा आज इतना ही यही अपडेट थी मिलते नेक्स वीडियो में